नमस्कार, आप सभी का मेरे इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम उजाला Dilip Thakur है और आज मैं आप सभी के लिए स्वतंत्रता दिवस पर एक नई स्पीच लेकर आई हूँ इस नए वीडियो में। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखना आप सब ना भूलें। और इसी के साथ साथ मेरे इस चैनल पे और भी बहुत सारे वीडियोस हैं, तो आप प्लीज़ वो सब वीडियोस भी ज़रूर देखें। और अब बिना समय व्यर्थ किए हुए चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की स्पीच। तो जैसे कि आपको पता है, स्वतंत्रता दिवस हर साल 15 अगस्त को मनाया जाता है। तो ये स्पीच शुरू करने से पहले ये दो लाइंस। याद करो उन वीरों को जिसने सब कुछ कुर्बान किया, याद करो उन वीरों को जिसने सब कुछ कुर्बान किया, खुद ना रहे लेकिन हमको आज़ादी का वरदान दिया। तो अब स्पीच शुरू करते हैं। स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाया जाता है। यह दिन केवल प्रिय दिवस ही नहीं बल्कि हमारे राष्ट्र पर्व भी है। इसी दिन 1947 में हमारे तिरंगे ने अंग्रेज अंग्रेज़ों के ध्वज का स्थान लिया था। तब से हम सब हर साल इसी दिन झंडा फहराते हैं और उसे सलामी देते हैं। इस पवित्र दिवस को खास बनाने के लिए कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इस अवसर पर स्कूल, कॉलेज और सरकारी स्थानों में भी विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इस दिन हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। इस दिन लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री पूरे देश को संबोधित करते हैं। ये हमारा पचहत्तर स्वतंत्रता दिवस है। इस आज़ादी का सफ़र बहुत ही मुश्किल था। बहुत से वीर जवानों ने अपने जान की बाजी लगाकर हमें ये आज़ादी दिलाई है। सबसे आगे महात्मा गांधी इस लड़ाई में अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़े थे। पूरे 200 साल लड़ने के बाद हमें यह आज़ादी प्राप्त हुई है। अंग्रेज़ सरकार ने पूरे भारत पर बहुत समय तक राज किया, इसलिए हमें इस आज़ादी की कीमत समझनी चाहिए। पिछले पचहत्तर वर्ष में हमारे देश ने बहुत तरक्की की है। पहले हमें अनाज का आयात करना पड़ता था क्योंकि हमारे पास अनाज की उपज पर्याप्त नहीं थी, लेकिन पिछले पचहत्तर सालों में हमारे देश ने इतनी उन्नति कर ली है कि अब हमारे पास अपनी ज़रूरत से ज़्यादा अनाज उगाने की क्षमता है और बहुत सा हिस्सा निर्यात भी कर पाने की स्थिति में है। ये सब संभव हरित क्रांति कृषि नीति योजना के द्वारा ही संभव हो पाया है। इस तरह विज्ञान के क्षेत्र में भी हमने तेज़ी से आगे कदम बढ़ाया है।
आज हमारा देश एक कठिन दौर से गुज़र रहा है। एक और महामारी ने हमारे देश की कमर तोड़ दी है तो दूसरी ओर हमारे शत्रु घात लगाकर हमले की फिराक में बैठे हैं। ऐसे में हमें अपने देश के प्रति अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हुए अपना महत्वपूर्ण योगदान देना चाहिए। एक सैनिक की तरह हम सीमा पर तो लड़ नहीं सकते, उसके लिए हमारे वीर जवान ही काफ़ी है, लेकिन हम फिर भी राष्ट्र निर्माण में अपनी अहम भूमिका निभा सकते हैं। हमें चाहिए कि महामारी से बचने और बचाने में सरकार का सहयोग करें। सरकार और स्वास्थ्य विशेषज्ञों द्वारा दी गई हिदायतों का कड़ाई से पालन करें। अगर हम टीका लगाने योग्य हो तो निसंकोच लगवाएँ और दूसरों को भी प्रोत्साहित करें। इन सत्ता, इन सकारात्मक कार्यों द्वारा हम इस पचहत्तरवें वर्ष को सुनहरा और यादगार बना सकते हैं। जय हिंद। तो यही थी मेरी आज की ये नई वीडियो स्पीच स्वतंत्रता दिवस पर, और मैं उम्मीद करती कि आप सभी को मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर ऐसा है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारा इस स्वतंत्रता दिवस और भी अच्छा और सुनहरा बनाएं। और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें, ताकि अगले और भी आने वाली वीडियोस की जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिल सके। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी बधाई।